सही बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे थे cengage algebra की, जिसका Chap.(3) है जो Complex Number. इसका एक कंसेप्ट है conjugate of a complex number. कोई नई बात नहीं है, from eleventh class you have read, आप जानते हैं इलेवेंथ क्लास से आप पढ़ते भी आ रहे हैं। ये RDSharma का भी कंसेप्ट है, मतलब जो भी जहाँ जहाँ भी Complex Number है उसका कंसेप्ट है। आप कॉन्जुगेट वर्ड से पहले से नोन है, आपका परिचय इससे है। कब परिचय हुआ था? जब आप नाइन्थ क्लास में थे। आपने इरेशनल नंबर पढ़ा था कि two plus root three is an irrational number और इसका कॉन्जुगेट था टू माइनस रूट थ्री, ठीक है। उसी प्रकार से Complex Number का कॉन्जुगेट होता है, ठीक है। क्या होता है जरा समझिएगा। अगर हम मान लें कि if z is a, that complex number a plus i b, z एक Complex Number है ए प्लस आई बी, इसका कॉन्जुगेट निकालना चाहते हैं, conjugate of z, conjugate of z। तो पहली बात, इसको z बार से लिखा जाता है और जो भी यहां पर आई का साइन होगा, mathematical sign, operational sign, plus या माइनस, उसका साइन चेंज हो जाएगा, यानी ए नहीं चेंज होगा, तो a minus I b is the conjugate. बस बात समझ आ गई, ठीक है। तो ये कॉन्जुगेट होता है, बस वीडियो खत्म। नहीं, इसकी प्रॉपर्टीज के बारे में बात करेंगे क्योंकि इसको ऑपरेट करना पड़ेगा हमको, ठीक है। तो पहले कुछ इसकी प्रॉपर्टीज समझ लिया जाए कि कॉन्जुगेट की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, ठीक है। और प्रॉपर्टीज बताने के पहले कुछ बातें कर लेते हैं, सावधान। मैं एक Complex Number लेता हूं, अच्छा बातें बाद में कर लेंगे, पहले प्रॉपर्टीज बताते हैं फिर एक बढ़िया सी बात बताएंगे, ठीक है। जरा समझिएगा। प्रॉपर्टीज ऑफ कॉन्जुगेट, यहां प्रॉपर्टी लगा देते हैं, properties of conjugate of complex number. देखो प्रॉपर्टीज कौन कौन सी होती हैं, इन्हें हम प्रूफ नहीं करेंगे, जहां जरूरत पड़ेगी वहां एक आध स्टेप बता देंगे, इन्हें प्रूफ नहीं करेंगे, इन्हें हम केवल अप्लाई करना है, ठीक है। देखो पहली बात, अगर किसी Complex Number का कॉन्जुगेट निकाला और कॉन्जुगेट निकाल के उसका फिर कॉन्जुगेट निकाला, तो इसका मतलब ए प्लस आई बी था, उसको ए माइनस आई बी कर दिया, यानी आई का साइन चेंज कर दिया, और ए माइनस आई बी था फिर उसमें आई का साइन चेंज कर दिया, फिर ए प्लस आई बी हो गया, तो you get the same complex number. यानी the conjugate of the conjugate of a given complex number is the same complex number, वही Complex Number मिलता है। अच्छा थोड़ा इधर लिख लेते हैं, z बराबर ए प्लस आई बी है और z बार बराबर ए माइनस आई बी है। ए आपका रियल पार्ट ऑफ z है और b आपका इमेजिनरी पार्ट ऑफ z है, ये याद रखिएगा, ठीक है। दूसरी प्रॉपर्टी क्या होती है? दूसरी प्रॉपर्टी ये है कि अगर मैं किसी भी Complex Number को उसके कॉन्जुगेट में प्लस कर दूं तो सिंपल मैथमेटिक लगा दीजिए, दोनों को प्लस कर दोगे, आई बी आई बी कैंसिल हो जाएगा और ए टू टाइम्स हो जाएगा, तो ये टू ए आ जाएगा। इसका मतलब टू और ए क्या है, रियल पार्ट ऑफ जेड।
ठीक है, कभी-कभी क्या होता है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में जहां पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं वहां पर डायरेक्टली लिखा होता है, तो कहां तक आप प्रूफ करोगे। ठीक है, तीसरी बात, अगर मैं z और z बार को माइनस करूं तो सिंपल सी बात है, माइनस करोगे तो यहाँ साइन चेंज हो जाएगा, a और a कट जाएगा तो टू आई बी आएगा, टू आई बी आएगा, तो टू आई अलग लिख दो और b क्या है, इमेजनरी पार्ट ऑफ z। तो अगर आप दो Complex Number को माइनस करते हो तो इमेजनरी पार्ट ऑफ z मिलता है। ठीक है, अगली बात, अब बहुत बातें जरूरत आपकी नहीं है, किताब में जितनी हमें दिख रही हैं और जो जितना लग रहा है वो हम लिखे दे रहे हैं। अब जरा देखो, अगर मैं आपसे कहूं इफ एक Complex Number अपने Conjugate के बराबर है, अगर ऐसा है तो इसका मतलब क्या है। देखो मैं ऐसा करता हूं, मैं एक क्वेश्चन सॉल्व ही कर लेता हूं। मैं इस Complex Number को इसके Conjugate के बराबर करने की कोशिश करता हूं, यानी मैं लिखूंगा a plus I B is equal to a minus I B. अगर हम मैथमेटिकली इसको प्रूफ करें, सबको इधर ले आओ, a और a कट जाएगा, आई बी इधर आएगा तो टू आई बी बराबर जीरो, तो b का मान जीरो आ गया। तो b is what? B is imaginary part, यानी आप ये कह रहे हैं कि imaginary part of z is equal to zero. इसका मतलब अगर z और z बार इक्वल है तो ये इक्वल तभी हो सकता है जब उस Complex Number का इमेजिनरी पार्ट जीरो हो, और किसी Complex Number का इमेजिनरी पार्ट जीरो होना ये दिखाता है कि z is pure real, pure real number. दोनों तरफ से बात सही है कि अगर z z बार के इक्वल है तो z प्योर रियल नंबर होगा, और z प्योर रियल नंबर है तो z और z बार इक्वल होगा। तो इसमें हम डबल इंप्लाइज का साइन लगा देते हैं। डबल इंप्लाइज ये कहता है कि ये बात सही है तो ये बात सही है, ये बात सही है तो इसका उल्टा भी सही होगा। इसको डबल इंप्लाइज भी कहते हैं, इंप्लाइज एंड इंप्लाइज बाय भी कहते हैं, और इसको हम आई डबल एफ इफ भी कहते हैं, जिसको कि if and only if of mathematics की भाषा में कहते हैं। समझ में आई बात? अच्छा, और बातें कुछ कर लेते हैं। <coughs> थोड़ा सा गला गड़बड़ है, लेकिन अब कोई गाना वाना तो गाना नहीं है, तो हमने कहा थोड़ा सा देख लेते हैं। अगली बात, कौन सा नंबर पड़ा था पता नहीं कौन सा नंबर था, हम फिलहाल पांचवा नंबर डाले देना, हमको याद नहीं है। अगर मैं z और z बार का मल्टीप्लाई करता हूं, यानी किसी भी Complex Number को उसके Conjugate से हम मल्टीप्लाई करते हैं, तो Complex Number a plus I B multiplied by its conjugate a minus I B, तो that is a square minus I square b square, I square is minus one, that is a square plus b square. इसको देखा है कहीं आपने? आपने मॉड जेड देखा है कि अगर जेड एक Complex Number है तो मॉड जेड इसका जो है वो A root A square plus B square होता है। तो इसको एक तो ऐसे लिख सकते हैं आप कि रियल पार्ट ऑफ जेड का square plus imaginary part of Z का स्क्वायर, और ये मॉड जेड का स्क्वायर भी होता है। तो अगर कहीं पर आपको मॉड निकालना हो तो आप ये भी कहते हैं अगर जेड और जेड बार का मल्टीप्लाई कर देंगे तो मॉड जेड का स्क्वायर हमको, मॉड जेड का स्क्वायर हमको मिल जाएगा, क्योंकि मॉड जेड आपका root A square plus B square होता है ना। ये हो गया, ठीक। इसको प्रूफ नहीं कर रहे हैं, जहां जहां जरूरत पड़ रही वहां वहां हम प्रूफ लिख रहे हैं ना, इसको थोड़ा ध्यान रखिएगा। दूसरी बात, अगली बात छठी बात है, पता नहीं कौन सी बात है। अगर दो Complex Number z1 है और z2 है, दोनों को प्लस कर दिया, प्लस कर दिया पहले आपने, और प्लस करने के बाद जो रिजल्ट आया उसका आपने Conjugate निकाला या आपने अलग-अलग Conjugate निकाल के प्लस किया, value will be the same. ये तीन के लिए भी नियम लागू होगा कि आप दो या तीन Complex Number को ऐड करिए, ऐड करने के बाद उसका Conjugate निकालिए या अलग-अलग Conjugate निकाल के ऐड करिए, result will be the same. अगली बात यह है, वही बात डिफरेंस में होता है कि z1 माइनस z2 करिए, जो रिजल्ट आए उसका Conjugate निकालिए या अलग-अलग Conjugate निकाल के डिफरेंस निकालिए, value will be the same. यहां भी वैल्यू सेम आएगी, ठीक है। यही बात मल्टीप्लाई में होती है <coughs> कि आप दो Complex Number का मल्टीप्लाई करिए, जो रिजल्ट आए उसका Conjugate निकालिए या अलग-अलग Conjugate निकाल के मल्टीप्लाई करिए, value will be the same. इसका बहुत बढ़िया इस्तेमाल हम करते हैं। कैसे? जैसे मान लिया हमने कहा वन प्लस आई है, ठीक, टू प्लस आई है, ठीक, थ्री माइनस आई है, ठीक, सेवन प्लस टू आई है, इस पूरे का Conjugate निकालो। अब आपकी तो हालत खराब, क्योंकि आपको पहले तो इसका सबको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जब मल्टीप्लाई करोगे तो कुछ टर्म आई के आएंगे, कुछ आई स्क्वायर के आएंगे, कुछ आई क्यूब के आएंगे, कुछ आई की पावर फोर के आएंगे। जहां आई स्क्वायर आएगा वहां माइनस वन लिखेंगे, आई क्यूब को माइनस आई लिखेंगे, आई टू पावर फोर को वन लिखेंगे, यानी अल्टीमेटली ये ए प्लस आई बी के फॉर्म में कन्वर्ट होगा। तो जब ए प्लस आई बी के फॉर्म में कन्वर्ट होगा फिर उसका Conjugate निकालेंगे। तो हमने कहा नहीं, इसका अलग Conjugate कर दो, वन प्लस आई का अलग Conjugate, टू प्लस आई का अलग Conjugate, थ्री माइनस आई का अलग Conjugate और सेवन प्लस टू आई का अलग Conjugate. तो ये हो जाएगा वन माइनस आई, ये हो जाएगा टू माइनस आई, ये हो जाएगा थ्री प्लस आई, ये हो जाएगा सेवन माइनस टू आई। बस हो गया, मल्टीप्लाई कर लो। तो आप कहेंगे वही बात तो वही हो गई, यहाँ मल्टीप्लाई करना पड़ता। <coughs> लेकिन मान लिया कहीं हमको जरूरत और तरीके से पड़ सकती है, ठीक है।
कि तो उसके लिए बताया गया। मल्टीप्लाई करना एक अलग बात है, वो तो सिंपल सा लॉजिक है। <coughs> यही चीज़ डिवाइड में होती है कि अगर z1 one अपान z2 है का Conjugate निकालना है तो z1 का Conjugate अलग होगा अपान z2 का Conjugate अलग होगा। राइटिंग थोड़ा गंदी है, मैनेज करिएगा, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं। अब आपको इसमें कौन खास बात, खास बात है, अगर मैंने आपसे कहा two plus i upon three plus i का Conjugate निकालिए, तो आपको पहले इसको a plus आई बी के फॉर्म में चेंज करना पड़ेगा, और a plus आई बी के फॉर्म में चेंज करने के लिए नीचे के Conjugate से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। A plus आई बी निकालोगे, इसके बाद उसका Conjugate निकालोगे, और यहाँ पर क्या होगा, सिंपली हमको टू माइनस आई ऊपर का और थ्री माइनस आई नीचे का हो गया Conjugate. अब बाद में क्या ऑपरेशन करना है, किस फॉर्म में उसको लाना है, वो बात की बात है, ठीक है। तो ये एक इसका रूल होता है, और मेरे हिसाब से कोई खास चीज़ तो बची नहीं है, ठीक है, हम्म, ठीक है, सब सही है। अच्छा एक चीज़ और देख लीजिएगा, एक कंसेप्ट और है कि जैसे z एक Complex Number है, ठीक है, और उसकी पावर आप n कर दें, n is a natural number, अगर n यहाँ पर नेचुरल नंबर है और पावर मतलब उसका स्क्वायर करें, क्यूब करें, जो भी करें, का Conjugate निकालें, या आप Conjugate निकालने के बाद पावर करें, कोई फर्क नहीं पड़ता, value will be the same. मतलब आप मान एन फाइव है, अब हमने कहा वन प्लस आई एक Complex Number है, उसकी पावर फाइव का Conjugate निकालिए, तो पहले आप ए ए प्लस आई बी का जो भी टू प्लस आई जो भी हमने दिया उसकी पावर फाइव निकालो, इसके बाद जो रिजल्ट आए उसका जो है Conjugate निकालो। जी नहीं, Conjugate निकालने के बाद भी आप पावर फाइव कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से इतनी ही प्रॉपर्टीज़ हैं। तो ये Conjugate का एक कंसेप्ट है। एक कंसेप्ट जो हमने कहा था लास्ट में बताएंगे, जरा ध्यान से उसको समझ लीजिएगा, बहुत टेक्निकल कंसेप्ट है। ये जेई के लिए स्टूडेंट जो पढ़ रहे हैं उनको बहुत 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 हेल्प करेगा। नहीं हो सकता है एक क्वेश्चन इससे ना आए, वो, वो बात की बात है, ज़रा समझने की कोशिश करिए। एक यहाँ पर एक वर्ड आता है मिरर इमेज या रिफ्लेक्शन। एक वर्ड आता है mirror image, mirror image word use करते हैं, या इसको हम एक वर्ड यूज करेंगे रिफ्लेक्शन। जो लड़के आईएससी बोर्ड के हैं उन्होंने आईसीएसई में टेंथ क्लास में ये रिफ्लेक्शन पढ़ा है, वो जानते हैं। <coughs> देखो जैसे मैंने आपसे एक Complex Number दिया टू प्लस थ्री आई, और हमने कहा कि बताओ अर्गेंड प्लेन में इसकी लोकेशन को लोकेट करिए, तो आपने कहा देखो भैया ये आपका रियल एक्सिस है, ये आपका इमेजिनरी एक्सिस है, ये जीरो है, one two three four, one two three four, minus one, minus two, minus three, minus one, minus one, ऐसे one two three, one two three four, minus one, minus two, minus one, ऐसे हमने लिख दिया।
<coughs> तो इसको आप ऑर्डर पेयर में कैसे लिखेंगे? तो ऑर्डर पेयर में लिखा जाता है ये टू कामा थ्री। तो टू कामा थ्री मतलब ये टू हो गया और यहाँ पर ऐसे यहाँ पहुंच गए, इस पॉइंट पे आ गए टू कामा थ्री, ठीक है। अब मैं अगर आपसे कहूं कि what is its conjugate, Z bar is what, तो आप कहेंगे टू माइनस थ्री आई। इसको ऑर्डर पेयर में टू कामा माइनस थ्री लिखेंगे। हमने कहा इसको लोकेट करो, तो आप देखेंगे कि यहां पर आप यहां पर आ जाएंगे, यहां पर आ जाएंगे टू कामा माइनस थ्री। समझ में बात नहीं आई? अब जरा सावधान, अगर आप यहां पर एक मिरर रख दें, एक्स एक्सिस पर मिरर रख दें ऐसे, और मैं आपसे कहूं बताओ कि ये जो पॉइंट है इसकी इमेज कहां बनेगी, तो आप कहेंगे भाई देखिए ये तीन दूरी यहां पर है तो तीन दूरी नीचे बनेगी, यहां बनेगी, यानी ये आपका रिफ्लेक्शन इन एक्स एक्सिस है। इसको क्या कहेंगे? रिफ्लेक्शन ऑफ रियल एक्सिस। तो इसको कहा जाएगा कि z बार क्या है? Z bar is reflection of z in real axis, या इसको कहेंगे कि z bar is image of z with real axis. समझ में आई बात नहीं आई? तो यानी कि इस प्रकार से कंजुगेट जो होता है जिस क्वाड्रेंट पे होता है वो रियल एक्सिस का इमेज होता है। रियल एक्सिस से इमेज बना दोगे, और रियल एक्सिस में क्या होता है, अगर एक्स एक्सिस की इमेज देखना है तो वाई का कोऑर्डिनेट चेंज होगा, और वाई से इमेज बनाना है तो एक्स का कोऑर्डिनेट चेंज होगा, और अगर यहाँ मिरर रखोगे दोनों कोऑर्डिनेट चेंज होकर यहाँ कहीं इमेज बनेगी जाकर के। वो तो बात की बात है, हम कंजुगेट के बारे में बात कर रहे हैं। तो ये इमेज रियल एक्सिस ये आप टेंथ क्लास में पढ़ चुके हैं और, और बोर्ड्स में नहीं पढ़ाया गया है, लेकिन कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है। थ्री डी वगैरह में भी क्वेश्चन थे ऐसे इमेज वाले, रिफ्लेक्शन वाले, आप जानते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट था कंजुगेट का। आगे किसी और वीडियो में, नमस्कार।